करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel Happy Investors family में। दोस्तों Happy Investors के परिवार में एक और एपिसोड के साथ आप सभी के लिए हाजिर हूँ मैं। दोस्तों एल एन टी शेयर के ऊपर जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, एल एन टी के ऊपर मेरा नेक्स्ट वीडियो रहेगा और आज हम डिस्कस करेंगे एल एन टी शेयर के बारे में, उसकी latest news के बारे में, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्या है उसका फ्यूचर, क्या हमें कितने टारगेट एक्सपेक्ट करना चाहिए, क्या पच्चीस सौ रुपये का टारगेट जो मैंने दिया है ये अचीव शॉर्ट टर्म में होगा या लॉन्ग टर्म में होगा, <clears throat> सब कुछ बात करेंगे। हंड्रेड परसेंट रिटर्न देने की गारंटी मैं दे रहा हूँ या नहीं दे रहा हूँ ये भी आपको पता चलेगा वीडियो के एंड में। तो दोस्तों दिल थाम कर बैठिए बैठिए और हमारे साथ बने रहिए। हम ऐसे ही स्टॉक के हर रोज़ वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों पहले सबसे पहले आपके लिए Disclaimer और Happy Investors में दोस्तों एल एन टी के ऊपर जो न्यूज़ आई है उस पर मैं डिस्कस करूंगा। वीडियो छोटा रखूंगा मैं, हम सबको पता है दोस्तों एल एन टी एक कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट कंपनी है जहां पर ये कई सारे कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में हमारे देश की मदद करती है। और कंपनी दोस्तों इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो फॉरेन की है, इंडिया की नहीं है, लेकिन काफ़ी हद तक इन्होंने अपनी इंडिया में अच्छी खासी मार्केट जनरेट की रखी है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे L and T and construction. L and T and construction awarded significant contracts for its transportation infrastructure business. और ट्रांसपोर्टेशन दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश में अगर बात की जाए इंडिया में, तो इंडिया दोस्तों एक ऐसा कंट्री है जो उभरता हुआ कंट्री है, एक इसको एक डेवलपिंग कंट्री बोलते हैं दोस्तों। अमेरिका हो गया, कनाडा हो गया, बड़े बड़े सिंगापुर हो गया, ये सारे डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उसमें इंडिया अभी बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रहा है दोस्तों। और यहाँ पर बात की जाए एल एन टी की, तो फंडामेंटली मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है एल एन टी कितनी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन बात आती है अभी के प्राइस की। क्या अभी का प्राइस सही रहेगा बाई करने के लिए? क्या मैंने जो टारगेट पच्चीस सौ का आपको स्टार्टिंग में बताया वो क्या अचीव हो पाएगा? हो पाएगा तो कब हो पाएगा, सब कुछ जानेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों ये पूरी की पूरी न्यूज़ पढ़ लेते हैं एक बार। The business has secured an order from Tamil Nadu Road Infrastructure Development Corporation to construct the Chennai Peripheral Ring Road E P C zero two package of section eleven. ठीक है, तो इनको दोस्तों जो तमिलनाडु की गवर्नमेंट है उनकी तरफ से, तमिलनाडु की जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है उसकी तरफ से दोस्तों ऑर्डर मिल चुका है। दूसरी बात यह है कि the railway business unit along with substation business unit of the power transmission and distribution business has won an order from Uttar Pradesh Metro Rail Corporation Limited. यानी कि दोस्तों उत्तर प्रदेश मेट्रो जो बनने वाली है कॉरपोरेशन लिमिटेड है, वहाँ पर भी उसकी तरफ से भी एल एन टी को एक अच्छा खासा ऑर्डर मिला है। तीन बड़ी बड़ी खबरें आई है दोस्तों एल एन टी के बारे में। और सबसे पहले सैमको का बहुत बहुत धन्यवाद हमें इस तरीके से बहुत ही शॉर्ट में अच्छी खासा डिस्प्ले करने के लिए। इनके अच्छे स्लाइड्स होते हैं, मुझे काफ़ी पसंद है, जहाँ पर हमें एक, एक ही स्लाइड या दो ही स्लाइड के अंदर हमें पूरा का पूरा न्यूज़ मिल जाता है, अपडेट लेटेस्ट वाला। अब देखते हैं दोस्तों कि बात करते हैं कि अभी एल एन टी का जो प्राइस चल रहा है उस प्राइस पर क्या बाई करना चाहिए या नहीं। दोस्तों एल एन टी की अगर बात की जाए तो बिल्कुल ये एक लार्ज कैप कंपनी है और काफ़ी बड़े पैमाने पर काम करती है हमारे देश में, और ये छोटा मोटा ग्रुप नहीं है दोस्तों, बहुत ही बड़ा ग्रुप है। एल एन टी के और भी कई सारे शेयर्स हैं, जैसे एल एन टी इन्फोटेक हो गया, एल एन टी तो ये आप जानते ही हैं, लेकिन एल एन टी इन्फोटेक करके भी एक है और एल एन टी का फाइनेंस में भी काफ़ी अच्छा खासा पकड़ है। तो ये दोस्तों कुछ शेयर्स है जो एल एन टी ही ग्रुप के हैं, लेकिन हम सबको बहुत ही कम लोगों को पता होगा। हम में से ज़्यादातर लोग यही जानते होंगे कि एल एन टी करके एक कंपनी है जिसका शेयर ये है जो मैं कंस्ट्रक्शन में काम करती है वो। ठीक दोस्तों, बात करेंगे यहाँ पर चार्ट में ले जा करके कि एल एन टी के लिए कौन सा सही लेवल रहेगा बाई करने के लिए, और मैं एंड में आपको अपना ओपिनियन भी बताऊंगा कि क्या मुझे लगता है पच्चीस सौ का टारगेट अचीव होगा या नहीं होगा। चलिए दोस्तों, लार्सन एंड टुब्रो पे चार्ट पर हम डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल अठारह सौ तीस रुपये पर ये ट्रेड कर रहा है स्टॉक दोस्तों। अठारह सौ इकतीस का लेवल है, तीस के आसपास दोस्तों अठारह सौ इकतीस का लेवल है स्टॉक का। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इस स्टॉक की रैली की, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इसने ऑलरेडी एक अच्छा खासा हमें लेवल तो यहाँ पर दिखाया ही है। कौन सा लेवल, देखिए ये जो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा जूम आउट करके देखिए, ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। इसको बोलते हैं फोर्टी फाइव डिग्री ग्राफ। यहाँ पर देखिए, इसे थोड़ा सा ऊपर गया, प्रॉफिट बुकिंग थोड़ा सा ऊपर गया फोर्टी फाइव डिग्री पर। अब यहाँ पर दोस्तों दो हज़ार इक्कीस सौ का लेवल इसने अचीव करते करते रह गया था। कहाँ तक आया था स्टॉक? दो हज़ार चालीस तक का लेवल, दो हज़ार सत्तर तक का लेवल तक अचीव हुआ था। लेकिन मैंने टारगेट कौन सा दिया है दोस्तों? पच्चीस सौ का प्राइस। कौन सा? पच्चीस सौ का टारगेट दिया है दोस्तों मैंने। और मेरा थंबनेल में मैंने बताया था कि पच्चीस सौ का टारगेट मैंने मेंशन किया है, लेकिन अचीव करेगा या नहीं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करता हूँ इस लेवल की। देखिए यहाँ पर एक अच्छा खासा गिरावट आया है, ठीक है। ये एक सपोर्ट यहाँ पर इसने लिया है, जनरेट किया है सपोर्ट, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ से इसने ऊपर की तरफ भी मोमेंटम दिखाया है। तो जब ये स्टॉक गिर रहा था तब लोगों को लग रहा था कि हाँ अब इसमें अच्छा खासा लेवल देखने को मिलेगा, लेकिन एक अच्छा सपोर्ट लेते हुए यहाँ पर स्टॉक है और वापस से बाउंस किया है। इसके कई सारे रीज़न है। पहला रीज़न दोस्तों ये है कि जैसा कि हमें पता है जियोपॉलिटिकल लेवल पर बहुत ही ज़्यादा अभी टेंशन चल रही है। और, और दोस्तों अगर जियोपॉलिटिकल टेंशन की यहाँ पर बात की जाए तो <clears throat> हमें पता है एक ये भी रीज़न होता है कि you, you से, यूक्रेन रशिया वॉर की जो स्थिति है उसके कारण भी गिरावट आ सकती है। दूसरी बात है यहाँ पर यूएस की तरफ से भी कई सारे सैंक्शन लगाए हैं, लेकिन यूएस में भी इसके कारण इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। और जब दोस्तों कोई बड़ी कंट्री, बड़ी इकोनॉमिकली पावरफुल कंट्री अगर सफ़र करती है, अगर उसके अंदर गिरावट आती है तो हमारे में भी गिरावट आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो पेट्रोल और डीजल के भी भाव बढ़ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर इनका कंस्ट्रक्शन का बिजनेस है, इनके कंस्ट्रक्शन के कई सारे ऐसे इक्विपमेंट्स हैं, जैसे जेसीबी हो गया, बड़ा सा हिटाची वाला जो एक हिटाची ब्रेकर आता है <clears throat> वो हो गया। तो ज़्यादातर दोस्तों ट्रैक्टर और ये सारी चीज़ें हो गई। ये सारी चीज़ें दोस्तों डीजल के ऊपर चलती है और डीजल का भाव क्योंकि बढ़ा है इसके कारण भी इनके प्रोडक्शन और जो प्रोडक्शन कॉस्ट है, इनका जो रेवेन्यू है, इसके अंदर एक्सपेंस का भी ज़्यादा इजाफा देखने को मिल सकता है।
अब बात करते हैं 2500 के लेवल की। तो बात अगर 2500 के लेवल की दोस्तों करें तो शायद ये जो तीन न्यूज़ आई है उसके कारण हमें ये अपटिक देखने को मिला है। लेकिन 2500 का लेवल दोस्तों एक साल के लिए मुझे लगता है एक बड़ा टेन्योर टेन्योर की ज़रूरत है यहाँ पर। और <clears throat> मैं आपको ये तो नहीं कह सकता कि एक या दो महीने में ये स्टॉक 2500 के लेवल को टच कर सकता है। बिल्कुल अगर सब कुछ बहुत पॉजिटिव हुआ तो Stockmarket में कुछ भी हो सकता है। यही मैं बात आपको समझाता हूँ दोस्तों। देखिए, अब मैंने बोल दिया है कि 2500 का लेवल अचीव होगा ही होगा, तो ऐसा नहीं है आप सब मेरी मान के अपना स्टॉक इन्वेस्ट करके ले गए, ठीक है। मेरा मेरा पर्पस यही होता है कि मैं आपको रिसर्च पर्पस से सारी न्यूज़ बताऊं। आखिर में मैं अपना ओपिनियन इसलिए देता हूं क्योंकि मैं मानता हूं कि ये मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि अगर मैंने रिसर्च की, अगर मेरा दिल कुछ कहता है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा, तो आप इसे एज अ एडवाइस मत देखिए, आप इसे as a just educational purpose से एक ओपिनियन देखिए, ठीक है। ये मेरा ओपिनियन है कि मुझे ऐसा लगता है कि होगा, ज़रूरी नहीं कि ऐसा होगा ही। मेरे कई सारी बार, एक या दो बार अपने कई स्टॉक्स, मेरे जो रेगुलर सब्सक्राइबर्स होंगे उनको पता होगा, उनके मेरे ज़्यादातर स्टॉक्स दोस्तों हमको प्रॉफिट दे जाते हैं, मेरे ज़्यादातर ओपिनियन सही होते हैं। लेकिन मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ हो सकती है, तो अपना रिसर्च भी कीजिएगा, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स जो है उनको 2500 का लेवल ज़रूर मिल सकता है एक से डेढ़ साल के अंदर। लेकिन जो स्विंग ट्रेडर्स हैं उनके लिए एक ही सिग्नल है कि 2500 का लेवल थोड़ा दूर लगता है फ़िलहाल मुझे। लेकिन अगर आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको हाँ बिल्कुल 2000 का लेवल ज़रूर अचीव हो सकता है अगर मार्केट में अच्छी खासी हमें पॉजिटिविटी दिखाई देती है इन नियर फ्यूचर तो, ठीक है। बाकी एल एन टी जो पोटेंशियल वाइज अगर कहा जाए, फंडामेंटली अगर कहा जाए तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। किसी भी गिरावट में एल एन टी जैसा स्टॉक आपको हाथ से नहीं छोड़ना है। आप <clears throat> बाई कर सकते हैं इसे लॉन्ग टर्म के लिए, हर रोज़ थोड़ा बहुत बाई कर सकते हैं, हर रोज़ या फिर हर महीने, जैसा आपका बजट अलाउ करें। <clears throat> बाकी स्टॉक अच्छा है, मैंने अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर कर दिया है। फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी कंसल्ट करना ना भूलिएगा। हम ऐसे ही हर रोज़ वीडियो लाते रहते हैं। बाकी अगले एपिसोड में मिलेंगे, अगले एपिसोड में आपके साथ एक अच्छी खासी <clears throat> एक अच्छा, हाँ जाते जाते मैं आपको ये बताना भूल गया कि कौन सा हमारा नेक्स्ट वीडियो होने वाला है, तो नेक्स्ट वीडियो के बारे में जाते जाते देख करके जाइए। चलिए दोस्तों, तो मैं नेक्स्ट वीडियो के बारे में आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों रहेगा आलोक इंडस्ट्रीज़ पर। दोस्तों मार्केट कैप चौदह चौदह हज़ार दो सौ करोड़ रुपए का हो चुका है और मार्केट कैप के बारे में तो क्या ही कहना, लेकिन आलोक इंडस्ट्रीज़ हम सबको पता है रिलायंस का इन्वेस्टमेंट है और क्या स्टॉक अब टारगेट हंड्रेड को अचीव कर पाएगा? इतने समय से दोस्तों स्टॉक एक ही जगह पर एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। लेकिन मैं ये कहना ज़रूर चाहूँगा दोस्तों, मुझे काफ़ी खुशी हो रही है बताते हुए कि ये स्टॉक दोस्तों मैंने जब रिकमेंड किया था, ये स्टॉक दोस्तों जब मैंने रिकमेंड किया था तो स्टॉक आपको मैं बताता हूँ कहाँ ट्रेड कर रहा था, ठीक है।
ये देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ, बीस रुपये पर। दोस्तों बीस रुपये से मैंने लगातार इस वीडियो पर, इस पर स्टॉक पर कवरेज किया है और बीस वीडियो, बीस रुपये पर ही नहीं, शायद मुझे याद है ग्यारह रुपये के आसपास मैंने कवर किया था स्टॉक को। लेकिन हाँ, इससे पहले जो मेरा लेटेस्ट वाला वीडियो था तब मैंने मेरे कई सारे सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स अभी बहुत अच्छा खासा पैसा कमा रहे होंगे, क्योंकि उनको मैंने बताया था कि बाई कर लीजिए, स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है। और बीस रुपये पर मैंने बाइंग का ओपिनियन अपना रखा था, मैंने रिसर्च किया था और शायद उन्होंने अपने फाइनेंशियल एडवाइसर से भी कंसल्ट किया होगा और उन्हें अट्ठाईस रुपये का लेवल अभी मिल रहा है दोस्तों, यानी कि बहुत ही कम समय में आठ रुपये बढ़ गया है स्टॉक, बीस रुपये से सीधा अट्ठाईस रुपये। बहुत कम समय में दोस्तों उनको मिल चुका है एक अच्छा खासा रिटर्न। तो बहुत बहुत बधाई हो मेरे सब्सक्राइबर्स को। बाकी अगला वीडियो दोस्तों आलोक इंडस्ट्रीज़ पर ही रहेगा। लॉन्ग टर्म में मेरा क्या मानना है, शॉर्ट टर्म में क्या मानना है, जिनको मैंने बीस रुपये के आसपास बाई करने को बोला था, बाईस रुपये के आसपास बाई करने को बोला था, उनके लिए मेरा क्या ओपिनियन है, क्या उनको बाई करके रखना चाहिए और या फिर उनको सेल आउट करके एग्जिट करना चाहिए, सब कुछ जानेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए, मिलेंगे फिर से किसी अच्छे एपिसोड के साथ। देखते रहिए Happy Investors, बाय बाय।